ओम नमः शिवाय। आप सभी का astrologer doctor R P Sharma channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे मेष राशि के 2024 के वार्षिक फलादेश यानी एनुअल प्रेडिक्शन के बारे में। इस संबंध में मैं यह बताना चाहूंगा कि यह फलादेश बहुत ही सामान्य है। यदि आप अपना भविष्य और बेहतर जानना चाहते हैं तो आप व्यक्तिगत परामर्श के लिए हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और साथ ही नीचे दिए गए फोन पर कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। जहां तक इस वर्ष ग्रह स्थिति का प्रश्न है, शनि पूरे वर्ष कुंभ राशि में ही रहेंगे। हालांकि वह कुंभ राशि में ही 30 जून 2024 को वक्री होंगे और 15 नवंबर 2024 को मार्गी होंगे। बृहस्पति पहली मई 2024 को राशि परिवर्तन करके मेष राशि से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे तथा बृहस्पति वृषभ राशि में 9 अक्टूबर 2024 को वक्री हो जाएंगे और वर्ष के अंत तक वह वक्री अवस्था में ही रहेंगे। राहु व केतु क्रमशः वर्ष पर्यंत मीन व कन्या राशि में ही रहेंगे। वर्ष के आरंभ में बृहस्पति लग्न में हैं, इसलिए मेष राशि के जातकों का विवेक और बौद्धिक क्षमता अच्छी रहेगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह वर्ष तो हालांकि ठीक है, लेकिन जनवरी, अप्रैल, मई, नवंबर और दिसंबर को छोड़कर बाकी महीनों में तो स्वास्थ्य उत्तम ही रहेगा। धन के दृष्टिकोण से समय अच्छा है, हालांकि मार्च, अप्रैल, नवंबर और दिसंबर में अत्यधिक खर्चा हो सकता है, इसलिए फिजूल खर्ची से बचें। देखिए, लोन अप्रूवल या सैंक्शन अगर कहीं अटका है तो मई के बाद का समय अच्छा है और किसी भी प्रोजेक्ट की प्लानिंग मई के बाद अच्छे रूप से की जा सकती है। वर्ष के पहले तिमाही में इन्वेस्टमेंट अच्छी रहेगी, घर में सुख शांति बनी रहेगी, पारिवारिक संबंध अच्छे होंगे और बच्चों से भी मन प्रसन्न रहेगा। फरवरी, मार्च, अप्रैल और अगस्त का महीना व्यवसाय के दृष्टिकोण से अच्छा है, काम धंधा ठीक ठाक चलेगा। फरवरी माह में अपने कार्यस्थल पर यानी अपने ऑफिस या फैक्ट्री में या कोई और बिजनेस प्लेस पर किसी अग्नि की घटना के प्रति सचेत रहें, थोड़ा धैर्य को रखें और जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। कुछ कर्मचारी एग्रेसिव हो सकते हैं, ऐसी स्थिति में अपने निर्णय को टालना ही अच्छा है। हालांकि मई के महीने में किसी सरकारी विभाग से कोई नोटिस प्राप्त हो सकता है। बेहतर होगा किसी भी सरकारी विभाग से किसी भी प्रकार का वाद विवाद यदि हो तो उसको टालें। जनवरी, नवंबर और दिसंबर को छोड़कर शेष महीनों में मनोबल अच्छा रहेगा तथा कम्युनिकेशन भी काफी इफेक्टिव रहेगा। फरवरी, मार्च, जुलाई और अगस्त के महीने में कोई आंतरिक द्वंद्व रह सकता है, इसलिए अपने निर्णय को टालना ही बेहतर होगा। जनवरी के महीने में कुछ लोगों से सतर्क रहें, क्योंकि वे आपके विरुद्ध कोई गुप्त योजना बना सकते हैं। किसी भी झूठे मामले में फंसने से बचिए। धार्मिक कार्यों के लिए जनवरी का महीना बहुत अच्छा है। यदि कोई पैतृक संपत्ति का विवाद चल रहा है तो उसको अप्रैल तक टालें। कुल मिलाकर यह वर्ष निवेश के लिए यानी इन्वेस्टमेंट के लिए, काम धंधे के लिए और धार्मिक कार्यों के लिए बहुत अच्छा है। मैं ईश्वर से कामना करता हूं कि आप सभी का यह नूतन वर्ष बहुत अच्छा जाए। इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें और भविष्य में रोचक और ज्ञानवर्धक एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।